हेलो गाइस, मैं अमित कुमार, मैं अपने YouTube channel Hub Study Point में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आप मेरे चैनल Hub Study Point को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन बराबर मिलता रहे। और यह समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए प्रारंभिक परीक्षा के लिए सामान्य अध्ययन पर Practice Set नंबर ये सत्रहवां है। ठीक है, लगातार आपको मैं Practice Set प्रोवाइड करा रहा हूँ। आप Practice Set को लगातार देखते रहिए, आपको एग्जाम में आने वाले कुछ क्वेश्चन में फ़ायदा मिल सकता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। तो आपके सामने ये रहा पहला क्वेश्चन, सैंधव सभ्यता का महान स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो यह मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। कहाँ से? मोहनजोदड़ो से। तो पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना, लरकाना जगह का नाम है, ध्यान में रखें कहाँ पे है, तो यह पाकिस्तान में है और पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। और इसी पाकिस्तान के सिंध प्रांत में पहली बार खुदाई की, खो, जो है खुदाई किए थे 1922 में राखल दास बनर्जी ने। ठीक, राखल दास बनर्जी ने पहली बार यहाँ पर खुदाई की थी और यहाँ पे स्नानागार जो है पाया था। ठीक है, तो सबसे बड़ा जो स्नानागार मिला है वह मोहनजोदड़ो में मिला है। ठीक है, इसके अलावा मोहनजोदड़ो में नर्तकी का यानी कांस्य मूर्ति भी मिला है। ठीक है, नर्तकी, नर्तकी की एक मूर्ति भी प्राप्त हुई है जो कि कांस्य की बनी हुई है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, सर्वाधिक ऋग्वैदिक सूक्त समर्पित है। तो सबसे ज़्यादा ऋग्वेद में जो समर्पित है जिस किसी देवता को, तो वह इंद्र को। इंद्र की चर्चा ऋग्वेद में सबसे ज़्यादा की गई है। नयनार कौन थे? तो नयनार एक शैव थे। नयनार क्या थे? शैव थे। पूर्व मध्य काल में तमिल भाषी क्षेत्र में भक्ति भावना को लोक लोकप्रिय बनाने में दो संप्रदायों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। भगवान विष्णु की उपासना करने वाले अलवार कहलाए गए। तो जो भगवान विष्णु की, भगवान वैष्णव की जो उपासना करते थे उनको क्या कहा जाता है? अलवार कहा जाता था। क्या? अलवार। ठीक है, और जो भगवान शिव की उपासना या आराधना करते थे उनको नयनार कहा जाता था। क्या कहा जाता था? नयनार। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, यूनानी लेखक जस्टिन द्वारा किसे सैंड्रोकोट्स कहा गया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने। ठीक है, तो यूनानी लेखक जस्टिन द्वारा किसे सैंड्रोकोट्स कहा गया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य को कहा गया था। ठीक है, जिन्होंने सैंड्रोकोट्स की पहचान चंद्रगुप्त मौर्य से की थी। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित शासकों में से किसने चार अश्वमेध यज्ञों का संपादन किया था? तो यह किया था प्रवरसेन प्रथम ने। तो प्रवरसेन प्रथम ने चार अश्वमेध यज्ञों का संपादन किया था।
चलिए अगला क्वेश्चन। अब यहाँ पर आपको सूची एक को सूची दो से मिलान करना है और कूट की सहायता से सही उत्तर का आपको यहाँ पर चयन करना है। ठीक है, तो एक तरफ दरबारी कवि है और एक तरफ दिया हुआ है राजा, किस राजा के शासन में कौन सा दरबारी कवि रहता था। ठीक है, तो विष्णुगुप्त, विष्णुगुप्त को हम कौटिल्य के भी नाम से जानते हैं, विष्णुगुप्त को हम कौटिल्य भी कहते हैं। तो विष्णुगुप्त यह चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में रहता था। किसके शासनकाल में? तो यह चंद्रगुप्त मौर्य, यानी ये हो जाएगा चार। कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के समय, यानी हो जाएगा एक। हरिसेन समुद्रगुप्त के शासनकाल में, यानी हो जाएगा दो। और बाणभट्ट हर्षवर्धन के शासनकाल में, यानी तीन। तो चार एक दो तीन, तो चार एक दो तीन आप देख पा रहे हैं यहाँ पे बी वाला हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा। किस सुल्तान ने जमीन में फसल की नपाई का आधा राजस्व के रूप में दावा किया? तो वह किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। तो अलाउद्दीन खिलजी ने भू राजस्व व्यवस्था के तहत उपज का जितना उपज होगा उसका कितना ले लेते थे, तो एक बटे दो भू राजस्व के रूप में वसूलना प्रारंभ कर दिया था। ठीक है, चले अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ। तो ये रहा आपके सामने क्वेश्चन नंबर आठ। निम्नलिखित विदेशी यात्रियों को उनके भारत आने के कालानुक्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। तो कालानुक्रम के अनुसार आपको व्यवस्थित करना है यहाँ पे। तो विलियम हॉकिंस यह 1608 में भारत जो है आए थे। कितने में? 1608 में। वहीं राल्फ फिच की बात करें तो यह 1583 में भारत में आए। सर टॉमस रो यह 1616 में भारत में आए और पीटर मुंडी यह 1630 ईस्वी में भारत में आए। तो इसलिए सबसे पहले आया कौन? तो राल्फ फिच आया, यानी पहला दूसरा हो जाएगा। फिर कौन आया? तो 1608 मतलब विलियम हॉकिंस आया, एक हो जाएगा। फिर आया सर टॉमस रो, यानी तीन हो जाएगा और फिर लास्ट में चार हो जाएगा, यानी दो एक तीन चार। तो दो एक तीन चार यानी पहला वाला ही हमारा आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? फतवाए जहांदरी, फतवाए जहांदरी बर्नी यामा सही है। तारीख़ फिरोजा शाही शमसे सिराज अफीफ सही है। तुगल तुगलकनामा इब्न बतूता, तो तुगलकनामा जो है ये इब्न बतूता ने नहीं लिखा था, बल्कि इसके जो लेखक हैं वह अमीर खुसरो हैं। कौन है? अमीर खुसरो।
अमीर खुसरो, ठीक है, तो अमीर खुसरो, तो यहाँ पे सी वाला ये सही सुमेलित नहीं है। चले, पंजाब में अमृतसर, अच्छा यहाँ ये भी ध्यान रखें, ये जो पुस्तकें लिखी गई हैं ये सभी जो लेखक आए हैं और जो इब्न बतूता का जो पुस्तक है उन्होंने अपनी एक यात्रा वृत्तांत लिखा था जिसे रेहला के नाम से जाना जाता था। क्या नाम जाना जाता था? रेहला, जो इब्न बतूता द्वारा लिखित है। पंजाब में अमृतसर नगर को स्थापित किया था, तो यह स्थापित किया था गुरु रामदास ने। ठीक है, तो गुरु रामदास ने अकबर ने जो है 500 बीघा जो है इनको दान में दिया था, तो उसी उसी में इन्होंने अमृतसर नगर की स्थापना की थी। चले अगला क्वेश्चन, लॉर्ड वेलेजली की सहायता से संधि को स्वीकार करने वाला पहला मराठा सरदार कौन था? तो वह पेशवा बाजीराव सेकंड था। ठीक है, पेशवा बाजीराव सेकंड ने इकतीस दिसंबर इकतीस दिसंबर उन अठारह सौ दो में, ठीक है, तो इकतीस दिसंबर अठारह सौ दो में पेशवा बाजीराव जो सेकंड थे वो बसीन की संधि कर ली थी अंग्रेज़ों के साथ। कौन सी संधि? बसीन की संधि। बसीन की संधि कर लिया और इन्होंने अपना जो है सहायता संधि को स्वीकार करने वाला या अंग्रेज़ों के साथ पहला मराठा था। और किसके साथ किया था? तो लॉर्ड वेलेजली के साथ। ठीक है, चले अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने कालिदास की प्रसिद्ध रचना अभिज्ञान शाकुंतलम की पहली बार अंग्रेजी में अनुवाद किया था? तो यह किया था सर विलियम जोन्स ने। ठीक है, तो सर विलियम जोन्स ने सत्रह सौ नवासी ईस्वी में, ठीक है, सत्रह सौ नवासी ईस्वी में कालिदास द्वारा जो रचित अभिज्ञान शाकुंतलम है उसका अंग्रेजी में अनुवाद किया था। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित कॉलेजों में सर्वप्रथम किसकी स्थापना की गई? तो हिंदू कॉलेज, तो बिल्कुल सबसे पहले कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की गई थी। ठीक है, और यह हिंदू कॉलेज की जो स्थापना की गई यह राजा राम मोहन राय ने 1817 में डेविड हेयर और अलेक्जेंडर डफ के सहयोग से कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। कब की थी? तो 1817 में। ठीक है, और वहीं मेयो कॉलेज की अगर हम बात करें तो मेयो कॉलेज की जो स्थापना हुई यह कहाँ पे है? तो ये इसको मैंने आपको पहले भी चर्चा किया हुआ है वीडियो में, अजमेर में इसकी मेयो कॉलेज कहाँ है? अजमेर में। और इसकी स्थापना हुई थी 1875 में। कब हुई थी? 1875 में।
ठीक है, वहीं 1875 में ही मुस्लिम एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की भी स्थापना की गई थी। ठीक है, जो कि आपका ये अलीगढ़ में स्थित है। कहाँ पे है ये? अलीगढ़ में। ठीक है जी। और ये जो दिल्ली कॉलेज है ये 1824 में इसकी स्थापना की गई थी। चले अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और कोड की सहायता से सही उत्तर का चयन कीजिए। इंडियन लीग, इंडियन लीग तो यह शिशिर कुमार बोस बिल्कुल पहला ही हो जाएगा। इंडियन एसोसिएशन, तो इंडियन एसोसिएशन की जो स्थापना की गई यह आनंद कुमार घोष के द्वारा की गई थी। इंडियन एसोसिएशन आनंद कुमार बोस, घो आनंद कुमार बोस, ठीक है, आनंद मोहन बोस, सॉरी आनंद मोहन बोस, और ये 1876 में की गई थी। कब? 1876 में। और इंडियन लीग की जो की गई थी यह 1875 में की गई थी। ठीक है, तो ये तो ये हो जाएगा आनंद मोहन बोस। और इसके साथ इनके साथ जो है एक और व्यक्ति थे आनंद मोहन बोस के साथ, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, सुरेंद्र नाथ बनर्जी, लेकिन यहाँ ऑलरेडी एक दिया हुआ। तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन दोनों ने मिलकर इंडो इंडियन एसोसिएशन की स्थापना की थी। भारतीय राष्ट्रीय उदार संघ की स्थापना सुरेंद्रनाथ बनर्जी द्वारा किया गया, यानी ये चार हो जाएगा। यूनाइटेड इंडिया पैट्रियाटिक एसोसिएशन की स्थापना सर सैयद अहमद खान द्वारा किया गया, यानी इस तरह से हो जाएगा एक दो चार तीन, तो एक दो चार तीन मतलब डी वाला हमारा आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। भारतवर्ष में वर्ष उन्नीस सौ अठारह में प्रथम मजदूर संघ की स्थापना की गई थी। तो प्रथम मजदूर संघ की स्थापना की गई थी तो यह वीपी वाडिया द्वारा ने किया गया था। किसके द्वारा? तो वीपी वाडिया द्वारा 1918 में इसकी स्थापना की गई थी प्रथम मजदूर संघ के रूप में। ठीक है, और इसकी स्थापना कहाँ हुई थी? तो मद्रास में। कहाँ पे हुई थी? मद्रास में। निम्नलिखित में से किसने अलीपुर षड्यंत्र मामले में अरविंद घोष का बचाव किया था? तो यह चितरंजन दास ने किया था। ठीक है, तो अरविंद अलीपुर जो षड्यंत्र मामला था, अरविंद घोष और उनके भाई बारिंद्र घोष, ठीक है, या बरिंद्र घोष सहित उनतालीस लोग अवैध हथियार रखने के आरोप में गिरफ्तार किए गए थे। इस केस के तहत सत्रह लोगों को सजा हुई, परंतु अरविंद घोष और चितरंजन दास के बुद्धिमत्तापूर्ण प्रयास से रिहा कर दिए गए थे। साइमन कमीशन भारत कब भारत आया था? तो साइमन कमीशन तीन फरवरी 1928 कब आया था? तो तीन फरवरी 1928 को आया। ठीक है।
चले अगला क्वेश्चन, वर्ष अठारह उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के उपरांत वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में हुए चुनावों में गठित कांग्रेस मंत्रिमंडलों का कार्यकाल था। तो कितने दिन तक यह कार्यकाल चला? तो ये 28 माह तक कार्यकाल चला था। कितने महीनों तक? 28 माह तक। जब उन्नीस सौ सैंतीस में चुनाव कराया गया तो यह केवल 28 माह तक कार्यकाल चला मंत्रिमंडल, कांग्रेस मंत्रिमंडल का। चले, निम्नलिखित में से कौन सबसे कम आयु में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष बनने वाला व्यक्ति है? ठीक, तो यह है अबुल कलाम आबाद, सॉरी आज़ाद। तो अबुल कलाम आज़ाद यह सबसे कम अवस्था में राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष, यानी जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है उसके अध्यक्ष बने थे। यह 1923 में अध्यक्ष बने थे, 1923। ठीक है, तो 1923 में यह दिल्ली अधिवेशन में, कौन से दिल्ली अधिवेशन जब हुआ था 1923 में कांग भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, तो यह उसमें सबसे कम उम्र की अध्यक्षता किया था। कम्युनिस्ट इंटरनेशनल का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय था, तो यह था एम एन राय। इसका मैंने पहले भी चर्चा कर चुका हूँ। तो इसकी जो कम्युनिस्ट इंटरनेशनल है इसकी स्थापना 1999 यानी 1919 में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, चले अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने ब्रिटिश भारत में प्रांतीय स्वायत्तता शुरू की? तो यह किया भारतीय अधिनियम 1919। तो भारतीय अधिनियम 1919 के द्वारा प्रांतीय स्वायत्तता की शुरुआत की गई थी। ठीक है, जबकि वर्ष 1935 में भारत सरकार अधिनियम से इसको विस्तार किया गया। चलिए अगला क्वेश्चन, संविधान निर्मात्री परिषद का तदर्थ झंडा समिति के अध्यक्ष थे। तो तदर्थ झंडा समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद तदर्थ झंडा समिति के क्या थे? सदस्य थे। और तदर्थ झंडा समिति यह जो बनाई गई, यह बनाया गया था तेईस जून तेईस जून उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस। तो तेईस जून उन्नीस सौ सैंतालीस को तदर्थ झंडा समिति बनाया गया, जिसके अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। इस समिति के अन्य सदस्य जो थे अबुल कलाम आज़ाद थे, सरोजनी नायडू थी, सी राजा गोपालचारी थे, के एम मुंशी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भी थे। ठीक है, तो इसमें से दो नाम आपको दिख रहे हैं जो कि इन सम, इस समिति के जो है सदस्य थे और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद क्या थे? अध्यक्ष थे। भारतीय के भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? तो प्रेस की स्वतंत्रता से उन्नीस एक क यानी हमारा आंसर ए वाला हो जाएगा। तो अनुच्छेद उन्नीस जो है प्रेस स्वतंत्रता यानी वाक स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति स्वतंत्रता से संबंधित है। ठीक है, यह बहुत बार क्वेश्चन आपको करा चुका हूँ। चले अगला क्वेश्चन, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है, कोड की सहायता से सही उत्तर का आपको चयन करना है। तो संविधान का भाग यहाँ पे जो पंद्रह है वह किससे संबंधित है? तो यह निर्वाचन से संबंधित है। किससे? निर्वाचन, यानी चार हो जाएगा। संविधान का भाग यहाँ पर जो सोलह है तो यह कुछ वर्गों के संबंध में विशेष उपबंध है, यानी तीन हो जाएगा। संविधान का भाग यहाँ पे जो सत्रह है यह राज भाषा से संबंधित है। भाग सत्रह किससे संबंधित है? राज भाषा से संबंधित है। वहीं संविधान भाग अठारह जो संबंधित है यह आपात उपबंध से संबंधित है। तो चार तीन दो एक यानी हमारा बी वाला आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों को भारतीय संविधान में शामिल किए जाने का उद्देश्य है। तो राजनैतिक प्रजातंत्र को स्थापित करना नहीं, सामाजिक प्रजातंत्र को स्थापित करना नहीं, गांधीवादी प्रजातंत्र को स्थापित करना नहीं, सामाजिक एवं आर्थिक, ठीक, तो सामाजिक एवं आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना बिल्कुल सही, यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो नीति निदेशक सिद्धांतों का भारतीय संविधान में शामिल होने का क्या उद्देश्य है? तो सामाजिक एवं आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है? तो यह अनुच्छेद नंबर इक्यावन जो कि अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है। वहीं पर अनुच्छेद नंबर जो अड़तालीस का है यह पर्यावरण किससे संबंधित है? पर्यावरण, तो पर्यावरण के संरक्षण एवं संवर्धन से संबंधित है। वन्य जीवों की रक्षा करना, वन की रक्षा करना, वह अड़तालीस क में इसका विवरण देखने को मिलता है। वहीं तिरालीस क में यह उद्योगों से संबंधित है। किससे? उद्योगों से संबंधित है, यानी उद्योगों के उप प्रबंध में कर्मकारों के भाग लेने का अधिकार, यानी जो उद्योग में काम करने वाले हैं उनके अधिकार की बात करता है अनुच्छेद तिरालीस क। वहीं अनुच्छेद इकतालीस की अगर हम बात करें तो यह काम, शिक्षा, लोक सहायता पाने का अधिकार, यानी काम, शिक्षा और लोक सहायता, लोक सहायता पाने का अधिकार प्राप्त है, मतलब उनको अधिकार लेने का, पाने का अधिकार है, अनुच्छेद इक्कीस में मिलता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? इक्यावन, जो कि अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा से संबंधित है। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय संसद की वित्तीय समितियां समितियां हैं? तो भारतीय संसद की वित्तीय समितियां हैं।
प्राक्कलन समिति बिल्कुल भारतीय संसद की वित्तीय समिति से संबंधित है। और इस प्राक्कलन समिति में कुल कितने सदस्य होते हैं? कुल तीस सदस्य होते हैं। कितने? तीस सदस्य होते हैं। और तीसों के तीसों कहाँ से होते हैं? लोकसभा से होते हैं। कहाँ से होते हैं? लोकसभा से तीस के तीसों सदस्य होते हैं। अच्छा, लोक लेखा समिति जो है इसमें कुल बाईस सदस्य होते हैं। कितने सदस्य होते हैं? बाईस सदस्य होते हैं। और यह भी संसद का ही वित्तीय समिति है, है ना। बाईस सदस्य, जिसमें पंद्रह लोकसभा से, पंद्रह लोकसभा से, पंद्रह लोकसभा से और सात राज्य सभा से। सात कहाँ से हैं? राज्य सभा से हैं, ठीक है। और लोक उपक्रम जो उपक्रम समिति है इसमें कुल बाईस, इसमें भी सदस्य हैं। कुल सदस्यों की संख्या बाईस, बाईस सदस्य। और इसमें भी पंद्रह लोकसभा से, पंद्रह लोकसभा से और सात राज्यसभा से, ठीक है, सात राज्यसभा से, ठीक है। और इन सभी का जो कार्यकाल होता है वो एक वर्ष के लिए होता है। कितने वर्ष के लिए? सभी का कार्यकाल एक वर्ष के लिए होता है, ठीक है। तो ये जो तीन है, एक दो तीन, ये तीनों जो है भारतीय संसद की वित्तीय समितियां हैं। बाकी संसद सदस्यों के वेतन और भत्ता भत्ते संबंधी यह जो है भारतीय संसद की वित्तीय समिति नहीं है, ठीक है। तो केवल हमारा आंसर क्या हो जाएगा? सी वाला यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चले अगला क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए व्यक्ति को कम से कम कितने वर्ष उच्च न्यायालय का एडवोकेट होना चाहिए? तो यह कम से कम दस वर्ष, कम से कम कितना होना चाहिए? दस वर्ष होना चाहिए। तो अगर आपको सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अगर बनना है तो उसके लिए भारत का नागरिक होना चाहिए, एक या अधिक उच्च न्यायालय में कम से कम पाँच वर्ष तक न्यायाधीश रहा हो, या एक या अधिक उच्च न्यायालय में कम से कम दस वर्ष तक क्या हो, अधिवक्ता हो। तो पाँच वर्ष वाला तो यहाँ पे दिया नहीं है, तो यहाँ पे कम से कम दस वर्ष तक क्या हो, अधिवक्ता रहा हो, ठीक है। या तो आप न्यायाधीश तब बन सकते हैं जब राष्ट्रपति की राय में आप एक अच्छे मतलब विधि के ज्ञाता हो, तब आपको राष्ट्रपति जो है न्यायाधीश बना सकता है सर्वोच्च न्यायालय में। चले अगला क्वेश्चन, राज्य विधान परिषद का प्रावधान निम्नलिखित प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में रखा गया? तो राज्य विधान परिषद, तो जो राज्य विधान परिषद देखने को मिलता है यह अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर में इसका विवरण दिया गया है, ठीक है। तो एक सौ इकहत्तर में। चले अगला क्वेश्चन, और 171 में क्या देखने को, मतलब जो अनुच्छेद है 171 क में यह देखने को मिलता है कि इनकी सदस्य की संख्या कितनी हो सकती है। तो मैंने आपको बताया था कि विधानसभा में जितने सब सभा होंगे, तो विधान, ये राज्य विधान परिषद की बात हो, विधान परिषद, तो जो विधानसभा होता है किसी राज्य का, क्या होता है, विधानसभा। तो विधानसभा में जितनी सीटें होंगी, यानी कुल जितनी सीटें होंगी उसका एक तिहाई कम से कम होना चाहिए। कितना? एक तिहाई होना चाहिए या फिर 40 से कम नहीं होने चाहिए। ठीक है, ये जो है वो 171 क में देखने को मिलता है। चलिए अगला क्वेश्चन, हमारे देश के प्रथम लोकपाल कौन है? तो हमारे देश के प्रथम लोकपाल सभी को पता ही है, न्यायाधीश पिनाकी चंद्र घोष। तो पिनाकी चंद्र घोष हमारे प्रथम जो है लोकपाल नियुक्त किए गए थे। ठीक है, और लोकपाल लोकायुक्त अधिनियम 2013 में बनाया गया था। और इस लोकपाल संस्था का गठन कब किया गया था? तो लोकपाल जो संस्था है इसको 2019 में इसका गठन किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ नहर परियोजना दिया हुआ है, एक तरफ अवस्थिति। कौन सी नहर परियोजना कहाँ पर स्थित है? तो घाट घाट प्रभा नहर परियोजना यह कर्नाटक में है, बिल्कुल सही है। अच्छा, कौन सा सही सुमेलित नहीं है यह आपसे पूछा है। और घाट प्रभा नहर परियोजना किस नदी पर है? तो यह घाट प्रभा नदी ही है, जिसको घाट प्रभा परियोजना के नाम से, तो नदी जो है वह घाट प्रभा नदी है जिस पर यह परियोजना बनाई गई है। ठीक है, उकाई नहर परियोजना गुजरात के सूरत शहर में है, बिल्कुल सही है। और यह किस नदी पर है? तो यह ताप्ती नदी पर है। ठीक है, किस नदी पर? ताप्ती। नीरा नहर परियोजना यह महाराष्ट्र में है, बिल्कुल सही है। और यह कृष्णा नदी पर है। किस नदी पर है? कृष्णा। नीरा नहर परियोजना किस पर है? कृष्णा नदी पर है। जवाई परियोजना, तो यह जवाई जो परियोजना है तो यह राजस्थान में है। कहाँ पे है? राजस्थान में है। तो यहाँ पे तमिलनाडु वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। और यह किस नदी पर है? तो यह लूनी नदी पर है। किस नदी पर है? लूनी नदी पर है जवाई परियोजना। ठीक है, चले अगला क्वेश्चन, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और कोड की सहायता से सही उत्तर का आपको यहाँ पे चयन करना है। दक्कन ट्रैप, तो दक्कन जो ट्रैप है यह क्रिटेशियस युग में माना जाता है। पश्चिमी घाट का जो यहाँ पे उद्भव हुआ यह उत्तर नूतन काल में, उत्तर नूतन काल में। अरावली सभी को पता ही है, प्री कैम्ब्रियन युग में अरावली है, विश्व की सबसे प्राचीनतम श्रेणियों में से एक है। विश्व की सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी किसे कहा जाता है? अरावली को कहा जाता है।
नर्मदा ताप्ती जलोढ़ जो निक्षेप है यह अत्यंत नूतन माना जाता है। ठीक है, नर्मदा ताप्ती जलोढ़ निक्षेप यानी इस तरह से हो गया, इसका तीन, ये हो गया एक, ये हो गया दो, ये हो गया चार, तो तीन एक दो चार, तीन एक दो चार, यानी बी वाला हमारा आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चले अगला क्वेश्चन, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी, तो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है अनैमुदी, और यह किस पहाड़ी पर है? तो अन्नामलाई। ठीक है, ध्यान में रखें, अन्नामलाई पहाड़ी पर स्थित है कौन सी पर्वत चोटी? अनैमुदी, जिसकी कुल ऊंचाई 2000, ठीक है, तो इसकी अनैमुदी की जो कुल ऊंचाई है यह दो हज़ार छः सौ पंचानवे, दो हज़ार छः सौ पंचानवे, कहीं कहीं छियानवे भी लिखा है, तो दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर की ऊंचाई पर स्थित है अनैमुदी, जो कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। ठीक है, और ये दक्षिण भारत की ये जो सबसे ऊंची चोटी है यह किस, अगर पूछा जाए किस राज्य में है, तो यह तमिलनाडु और केरल के लगभग बॉर्डर पर, लेकिन ज़्यादातर हिस्सा यह तमिलनाडु में है। ठीक है, तो तमिलनाडु में पड़ जाता है। चले, राम सेतु शुरू होता है, तो राम सेतु यह शुरू होता है धनुषकोडी से। कहाँ से शुरू होता है? तो धनुषकोडी जो है पंबन द्वीप का सबसे अंतिम छोर है। धनुषकोडी जो है पंबन द्वीप का सबसे अंतिम छोर है। ठीक है, जैसे ये जो भारत का जो निचला वाला हिस्सा है कुछ इस तरह से, तो यहाँ पर एक द्वीप है जिसे हम पंबन द्वीप बोलते हैं, और यहाँ पर एक तलैया मन्नार है, और फिर इधर श्रीलंका लग जाता है। ठीक है, तो ये जो द्वीप है पंबन द्वीप है, और इसका जो सबसे लास्ट वाला छोर है यानी यहाँ वाला छोर जो है, इसे हम बोलते हैं धनुषकोडी। क्या बोलते हैं? धनुषकोडी, कोडी। तो धनुषकोडी सबसे अंतिम छोर, तो वहीं से राम सेतु जो है आपका शुरू हो जाता है। ठीक है, तो धनुषकोडी से राम राम सेतु शुरू होता है। चलें, निम्नलिखित में से किस प्रकार की मृदा का जल धारण क्षमता सबसे कम होती है? तो जल धारण करने की क्षमता सबसे कौन सी वह मृदा है जिसमें सबसे कम होता है? तो यह है आपकी बलुई दोमट। ठीक है, तो जो बलुई दोमट है इसमें जल धारण करने की क्षमता सबसे कम होती है, क्योंकि इसमें रवे भारी मात्रा में और बड़े-बड़े होते हैं। इसके जो मिट्टी के कण होते हैं वो काफ़ी बड़े-बड़े कंकड़ पत्थर के रूप में होते हैं, जिससे मृदा जो है जल छम छन जाता है, रुकता नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र ज्वारीय ऊर्जा उत्पादन का प्रमुख क्षेत्र है? तो ज्वारीय ऊर्जा उत्पादन का प्रमुख क्षेत्र है तो बंगाल की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, खंबात की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी। तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा खंबात की खाड़ी। तो खंबात की खाड़ी जो है ज्वारीय ऊर्जा के उत्पादन के मामले में अग्रणी है, और यहाँ पर कुल 12,455 मेगावाट का विद्युत उत्पादन किया जाता है। कितना? बारह हज़ार पाँच सौ चार सौ पचपन, चार सौ पचपन मेगावाट का विद्युत उत्पादन किया जाता है इस ज्वारीय उत्पादन, ज्वारीय ऊर्जा से। टिहरी बांध उत्तराखंड प्रदेश में किस नदी पर स्थित है? तो टिहरी बांध यह उत्तर आ, अपने उत्तराखंड राज्य के भागीरथी, रामगंगा, अलकनंदा, स्वर्णरेखा। ठीक है, तो ये भागीरथी की सहायक नदी है एक। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? भागीरथी। तो भागीरथी की एक सहायक नदी है जिसे हम बोलते हैं भिलांगना। ठीक है, और इसी भिलांगना नदी पर बनाया गया है क्या? टिहरी डैम। ठीक है, तो जहाँ पे भिलांगना नदी और भागीरथी नदियाँ दोनों मिलती हैं, ठीक है, तो इनके मिलन स्थल पर ही टिहरी डैम का निर्माण किया गया है, जो कि भारत की सबसे ऊंची बांध के रूप में जानी जाती है। ठीक है, और इसकी ऊंचाई लगभग जो है दो सौ इकसठ मीटर है। टिहरी डैम की कुल ऊंचाई कितनी है? दो सौ इकसठ मीटर है, जो देश का सबसे ऊंचा बांध है भारत का। चले अगला, निम्नलिखित फसलों पर विचार कीजिए। तो निम्नलिखित फसलों पर आपको विचार करना है, कपास, मूंगफली, धान और गेहूं। कह रहा है कि इनमें से कौन सी खरीफ की फसलें हैं? तो कपास भी है, मूंगफली भी है, धान भी है, लेकिन गेहूं जो है यह आपका खरीफ का नहीं, <clears throat> यह आपका रबी का फसल है। किसका फसल है? रबी का। ठीक है, तो गेहूं रबी पे आता है। चले, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इस तरह से? सी वाला आंसर सही हो जाएगा। चले अगला क्वेश्चन, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और कोड की सहायता से सही उत्तर का आपको यहाँ पर चयन करना है। तो ताती पाका यह भारत के आंध्र प्रदेश राज्य में है। ताती पा, पाका कहाँ है? तेल शोधक कारखाना आंध्र प्रदेश में। कोयली यह गुजरात में है। कोयली कहाँ है? गुजरात में है। नागापट्टिनम यह नाम से ही समझ में आ रहा है कहाँ पे होना चाहिए, तमिलनाडु में। और नुमालीगढ़ यह असम में देखने को मिल जाता है। यानी ये हो जाएगा एक हो जाएगा, यह हो जाएगा दो और ये हो गया चार। तो तीन एक दो चार, तो तीन एक दो चार यानी बी वाला हमारा आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और कोड की सहायता से सही उत्तर का आपको यहाँ पे चयन करना है। तो यहाँ पे कुछ तांबा के क्षेत्र दिए हुए हैं और उनका आपको सही आंसर बताना है, कौन सा तांबे का क्षेत्र कहाँ पर स्थित है। तो तांबा के क्षेत्र में चंदरपुर, तो चंदरपुर यह महाराष्ट्र में है, बिल्कुल सही है। तो ये महाराष्ट्र में हो गया। हसन जो है, हासन, ठीक है, ये कर्नाटक में है। कहाँ पे है? कर्नाटक में है, यानी चार हो जाएगा।
और खम्मान, खम्मान यह आंध्र प्रदेश में है और खेतरी यह राजस्थान में है, यानी तीन हो जाएगा। तो एक चार दो तीन, तो एक चार दो तीन यानी हमारा पहला ही वाला आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, मकर संक्रांति के समय कर्क रेखा पर दोपहर के सूर्य का उन्नतांश होता है। ठीक है, तो मकर रेखा, मकर संक्रांति के समय कर्क रेखा पर दोपहर के समय सूर्य का उन्नतांश होता है, तो यह होता है लगभग तिरालीस डिग्री। कितना होता है? तो यह लगभग जो है तिरालीस डिग्री होता है, क्योंकि उसी समय कर्क रेखा पर, अब चूंकि कर्क रेखा यहाँ पे मकर संक्रांति के समय कर्क रेखा पर पूछ रहा है कि दोपहर के समय सूर्य का उन्नतांश कितना होता है, क्योंकि मकर संक्रांति ये होगा कि भाई मकर संक्रांति हम इसलिए कहते हैं कि उस समय मकर रेखा पर, किस पर, मकर रेखा पर सूर्य की जो किरणें होती हैं वह नब्बे अंश का करती हैं। कितना? नब्बे अंश करती हैं। ठीक है, तो आप क्या करोगे कि साढ़े तेईस, भाई जैसे ये हो गई, ये हो गई हमारी पृथ्वी। ठीक है, यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको समझाता हूँ। देखें तो ये हो गई हमारी पृथ्वी, ठीक है, ये हो गया बीचों बीच भूमध्य रेखा, ये ऊपर वाली लाइन हो गई कर्क रेखा और नीचे वाली लाइन हो गई आपकी मकर रेखा। ठीक है, ये हो गई मकर रेखा। अब ये जो कर्क रेखा और मकर रेखा है तो ये है आपका साढ़े तेईस डिग्री उत्तर। ठीक है, अब, अब भूमध्य रेखा जीरो डिग्री वाली लाइन, और ये हो गया साढ़े तेईस डिग्री आपका साउथ। तो मकर रेखा पे जब मकर संक्रांति होगा तो मकर रेखा पे कितने अंश सूर्य की किरणें जो है कितने अंश का कोण बनाएगी, नब्बे अंश। तो अब पूछ रहा है कि कर्क रेखा पर कितने होंगे, तो मकर रेखा से कर्क रेखा कितनी दूरी पर है, तो अब देखिए साढ़े तेईस इधर और साढ़े तेईस इधर, तो साढ़े तेईस और साढ़े तेईस कितना हो जाएगा, सैंतालीस डिग्री। तो आप क्या करोगे कि नब्बे में से सैंतालीस क्या कर दोगे, घटा दोगे, और घटा दोगे तो कितना आ जाएगा आपका तिरालीस डिग्री। बात समझ में आ गई। चले अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित है? ठीक है, तो एप्सिनी का पठार, तो एप्सिनी का पठार यह पूर्वी अफ्रीका में है। कहाँ पे है? तो यह पूर्वी अफ्रीका में देखने को मिलता है। ठीक है, तो पूर्वी अफ्रीका, उत्तरी पश्चिमी अफ्रीका, दक्षिणी पश्चिमी अफ्रीका, पेंटागोनिया।
तो ये दक्षिणी पश्चिमी अफ्रीका, ठीक है, तो दक्षिणी पश्चिमी अफ्रीका, यहाँ पर एक अरब भी दिया है, तो अरब वाला जो हिस्सा है यही हमारा आंसर भी हो जाएगा। अच्छा, कौन सा यहाँ ध्यान में रखें, अच्छा तभी यहाँ पे गलत हो रहा है, मैंने क्वेश्चन ही गलत पढ़ा है, फिर से देख लें। क्वेश्चन में ये था कि कौन सा एक सही सुमेलित है, कौन सा एक सही सुमेलित है। तो एप्सिनी का जो पठार है यह कहाँ पे मिलता है? तो यह देखने को मिलता है आपके पूर्वी अफ्रीका में। और यहाँ पे क्या दिया है आपका? अरब दिया है, जो कि गलत हो जाएगा, ये गलत है। अच्छा, एटलस पर्वत, तो एटलस पर्वत आप जानते हैं कि यह मोरक्को और अल्जीरिया देश में फैला हुआ है। और मोरक्को अल्जीरिया देश यह कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है उत्तर पश्चिमी, उत्तरी पश्चिमी, बिल्कुल सही है, तो ये वाला सही है, उत्तरी पश्चिमी अफ्रीका में। ठीक है, एटलस पर्वत जो है आपके मोरक्को देश में फैला हुआ है, मोरक्को अल्जीरिया। गुयाना उच्च भूमि, तो गुयाना जो उच्च भूमि है यह दक्षिण अमेरिका में है, ठीक है, अफ्रीका में नहीं है। गुयाना कहाँ है? दक्षिणी अमेरिका में है, है ना, दक्षिण अमेरिका में है, तो यहाँ पे ये गलत हो जाएगा। और ओकावांगो द्रोणी, तो ओकावांगो द्रोणी ये दक्षिणी पश्चिमी अफ्रीका में है। ये कहाँ पे है? दक्षिणी पश्चिमी अफ्रीका में है। पेंटागोनिया नहीं, पेंटागोनिया कहाँ है? अर्जेंटीना में है। कहाँ पे है? अर्जेंटीना में है। चले अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा सबसे बड़ा पठार है? ठीक है, तो वैसे भी विश्व का सबसे बड़ा पठार तो आप जानते हैं भाई पामीर का पठार, लेकिन इनमें से कौन सा सबसे बड़ा है यह पूछ पूछ रहा है। ठीक है, तो इसमें जो कोलो, कोलोराडो का जो पठार है, यानी सी वाला जो ऑप्शन है, यह सबसे बड़ा पठार है। ठीक है, कोलोराडो का पठार सबसे बड़ा पठार है, तो हमारा आंसर सी हो जाएगा। चले अगला क्वेश्चन, संसार में तांबा अयस्क का तांबा अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। ठीक है, तो यहाँ पे तांबा सबसे बड़ा जो उत्पादक देश है वह चिली है, भंडारण के में भी मामले में और सबसे बड़ा उत्पादक देश के मामले में दोनों स्थान पर कौन है? चिली देश है। चले अगला क्वेश्चन, क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्न देशों का सही आरोही क्रम कौन सा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से बताना है निम्न में से कौन सा सही क्रम है। अब जानते हैं कि यहाँ पर अगर इनको क्रम बैठाया जाए तो आप सबसे बड़ा जो देश है, ठीक है, रूस है, तो रूस तो ऑप्शन में है नहीं। रूस के बाद आ जाता है कनाडा, कनाडा भी नहीं है। फिर यूएसए है, वो भी नहीं है। चीन है, वह भी नहीं है। अब चीन के बाद आ जाता है आपका यहाँ पे हाँ ठीक है, चीन, चीन के बाद आ जाता है आपका ब्राज़ील, तो ब्राज़ील तो है, ठीक है। ब्राज़ील के बाद आ जाता है ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील के बाद क्या आ जाएगा? ऑस्ट्रेलिया, और फिर अपना भारत। तो ये तीन तो हैं, तो ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया, भारत। तो आरोही क्रम में लिखना है। आरोही क्रम का मतलब क्या होता है? बढ़ते हुए क्रम में। तो बढ़ते हुए मतलब पहले सबसे छोटा, फिर बड़ा, फिर बड़ा। तो सबसे छोटा इसमें अर्जेंटीना होगा, अर्जेंटीना फिर ऑस्ट्रेलिया, अर्जेंटीना फिर भारत, फिर ऑस्ट्रेलिया, फिर ब्राज़ील। बिल्कुल सही है, सी वाला ऑप्शन है हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, तो 45 का सी। चलिए, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर का आपको चयन करना है। तो यहाँ पे इरी, मिशिगन, ओंटारियो ये सभी जो झीलें हैं, ठीक है, और इन झीलों के किनारे कौन सा नगर बसा हुआ यह आपसे पूछा जा रहा है। तो इरी झील के किनारे जो है डेट्रॉयट शहर बसा हुआ है। कौन सा? डेट्रॉयट शहर। तो यहाँ पे दो हो जाएगा। मिशिगन जो झील है, और मिशिगन झील के किनारे जो शहर बसा हुआ है वह गैरी शहर है। और ओंटारियो के पास में हैमिल्टन है, ओंटारियो के पास हैमिल्टन, और सुपीरियर झील के पास में डुलुथ शहर बसा हुआ है। यानी दो तीन चार एक, तो दो तीन चार एक कौन सा हमारा आंसर हो जाएगा? डी वाला यहाँ पे आंसर करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला question, question number forty seven, Port Diamond, Port Diamond यह स्थित कहाँ पे है? तो पोर्ट डायमंड यह कहाँ पे स्थित है? यह पोर्ट डायमंड इसीलिए नाम है कि यह हीरे निर्माण के लिए एक जो है उत्पादक व्यापारिक महत्व दृष्टि रखता है, और यह है आपके साउथ अफ्रीका में। कहाँ पे है? दक्षिण अफ्रीका में। चले, कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ठीक है, तो ओसाका वस्त्र उद्योग सही है, योकोहामा पोत निर्माण सही है, पिट्सबर्ग लोग लोहा तथा इस्पात यह भी सही है, ह्यूस्टन ऑटोमोबाइल, तो ह्यूस्टन ऑटोमोबाइल के नहीं, यह ऑयल यानी तेल और प्राकृतिक गैस के लिए जाना जाता है, तेल और प्राकृतिक गैस के लिए, ठीक है, प्राकृतिक गैस के लिए जाना जाता है। चले चले अगला क्वेश्चन, कैनेडियन पैसिफिक रेलवे किन दो स्टेशनों के बीच चलती है? कैनेडियन पैसिफिक रेलवे किन दो स्टेशनों के बीच चलती है? तो यह मॉन्ट्रियल और वैंकूवर के बीच में, ठीक है, मॉन्ट्रियल और वैंकूवर। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और कोड की सहायता से सही उत्तर का आपको यहाँ पे चयन करना है। ठीक है, तो तांबा का जो महत्वपूर्ण केंद्र है वह कंटांगा है, ठीक है, यानी दो हो जाएगा। हीरा या किम्बरले, किम्बरले कहाँ है? तो दक्षिण अफ्रीका में, साउथ अफ्रीका में, ठीक है, काफ़ी फेमस जग, जगह है। और एक किम्बरले जो है आपका ऑस्ट्रेलिया में भी देखने को मिलता है, लेकिन हीरा के लिए जो किम्बरले है वो साउथ अफ्रीका वाला है, ठीक है। सोना, तो सोना यह जाना जाता है विट विटवाटरसंडन, यानी चार हो जाएगा। और चांदी यह बुट के लिए जाना जाता है, बुट जो है महत्वपूर्ण केंद्र है, यानी एक हो जाएगा। तो दो तीन चार एक, तो दो तीन चार एक यानी बी वाला हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो रक्त दाब का मापक यंत्र कौन सा है? तो रक्त दाब का इस मैंने पिछले वीडियो में भी बताया है, स्पैग्नोमीटर, ठीक है। मनुष्य का जो सामान्य रक्तचाप होता है वह कितना होता है? 120 और 80, ठीक है, 120 और 80, ठीक है। तो जो प्रकुंचन दाब होता है वह 120 एम एम एच जी होता है और जो प्रसारण दाब होता है वह 80 एम एम एच जी होना चाहिए। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? कौन सा सही सुमेलित नहीं है? अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र अहमदाबाद में है, बिल्कुल सही है। राष्ट्रीय दूर संवेदन केंद्र हैदराबाद, यह भी सही है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यह बेंगलुरु में है, कहाँ पे है? बेंगलुरु में है, तो यहाँ पर ये गलत हो जाएगा, तो ये सी वाला गलत हो जाएगा। बाकी विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र केंद्र जो है केंद्र यह केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम में है, ये सही है। तो डी सी वाला हमारा आंसर हो जाएगा क्योंकि यह सही सुमेलित नहीं है। तीसरे और चौथे समूह के ऑक्साइड का सामान्य गुणधर्म क्या होता है? तो यह बेसिक और एसिडिक होता है। कैसा होता है? बेसिक और एसिडिक होता है। चलें अगला, मनुष्य का मुख गुहा में निम्न में से किसका पाचन प्रारंभ होता है? तो मनुष्य का जो मुख गुहा होता है उसमें किसका पाचन प्रारंभ हो जाता है? तो वह हो जाता है कार्बोहाइड्रेट का। तो कार्बोहाइड्रेट का मुख गुहा में ही पाचन शुरू हो जाता है, ठीक है। मलेरिया से प्रभावित होने वाले होने वाला अंग है, तो मलेरिया से प्रभावित होने वाला जो अंग है वह क्या है? प्लीहा। प्लीहा मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग मानव का है। और मलेरिया या किससे फैलता है? तो मादा एनाफिलिस मच्छर के काटने से, ठीक है। और यह एक संक्रमित रोग है। निर्वात में प्रकाश की चाल क्या होती है? तो निर्वात में प्रकाश की चाल थ्री इंटू टेन पे पावर एट मीटर पर सेकंड होती है, ठीक है। चले अगला क्वेश्चन, विभवांतर की माप किस यंत्र द्वारा किया जाता है? तो वह वोल्ट मीटर। वोल्ट मीटर द्वारा हम क्या मापते हैं? विभवांतर मापा जाता है। क्या मापा जाता है? विभवांतर, ठीक है। और चले अगला क्वेश्चन, अब विभव का ये हो गया क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट।
निम्न में से कौन सा उपकरण किसी परिपथ में विद्युत धारा की उपस्थिति को सूचित करता है? तो वो गैल्वेनोमीटर है। तो गैल्वेनोमीटर क्या होता है? इसमें एक संकेतक शून्य पर रहता है और जब भी अगर आ, आ, मतलब कि परिपथ में, ये आप पुराने गाड़ियों में देखे होंगे, पुराने गाड़ियों में जो जीप आती थी उसमें एक गैल्वेनोमीटर लगा होता था। जैसे उसमें चौबी चाबी लगाते थे तो गैल्वेनोमीटर की जो मीटर है वह एक बार मूव कर जाती थी। आजकल तो डिजिटल मीटर आने लगे हैं कार वगैरह में, है ना। तो पहले गैल्वेनोमीटर, तो गैल्वेनोमीटर जो है विद्युत धारा को बताता है कि इसकी सुई जो है आगे या पीछे हो जाती है, तो पता चल जाता है कि हाँ इसमें विद्युत जो है प्रवाहित हो रहा है। ठीक है, तो गैल्वेनोमीटर। इलेक्ट्रोलाइटिक सेल बदलता है, तो इलेक्ट्रोलाइटिक सेल बदलता है तो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, या फिर रासायनिक ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, या फिर विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में, या फिर स्थितिज ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। तो यह बदलता है, विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। चले क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, एल्यूमिनियम सल्फेट का रासायनिक सूत्र है, तो एल्यूमिनियम सल्फेट मतलब भाई A L two S O four thrice, ये हो जाएगा सही। घास में सेलू सेलुलोज की प्रचुरता होती है, तो घास में सेलुलोज की प्रचुरता होती है, यह एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। क्या है? तो एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। तिलचट्टों के शरीर में वायु प्रवेश करती है तो श्वास रंध्रों द्वारा। किसके द्वारा? श्वास रंध्रों द्वारा तिलचट्टों के शरीर में वायु प्रवेश करती है। ऑटो हान के अणुबम की खोज किस सिद्धांत पर आधारित थी? तो इनका जो है नाभिकीय विखंडन, ठीक है, तो नाभिकीय विखंडन पर आधारित था। चले अगला, अति मुलायम खनिज टाल्क सोप स्टोन मुख्यतः है, तो यह मैग्नीशियम सिलिकेट को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? मैग्नीशियम सिलिकेट, जो कि इसे सोप स्टोन के नाम से, यानी यह एक मुलायम खनिज होता है। चलिए, आपतित किरण और अभिलंब के बीच वाला कोण क्या कहलाता है? तो उसे हम बोलते हैं भैया आपतन कोण कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आपतन कोण। और जब यहाँ पर अगर परावर्तित किरण हो तो उसे हम बोलते हैं परावर्तन कोण। ठीक है, तो ये आप ध्यान में रखें कि जैसे मान लो कोई ये जो है स्मूथ सरफेस हो और ये जो है बिल्कुल जो नाइन्टी सीधी रेखा होती है, इसको हम बोलते हैं अभिलंब। क्या बोलते हैं? अभिलंब कहते हैं। अब मान लो कोई प्रकाश किरण ये इस तरह से आ रही है, ये प्रकाश किरण इस तरह से आ रही है और टकराने के बाद ये क्या हो जाएगी वापस, तो ये जो आती है इसको हम बोलते हैं आपतित किरण। क्या बोलते हैं? आपतित किरण।
और इनके बीच में ये जो कोण बनता है इसे हम आई से इंडिकेट करते हैं और इसे हम बोलते हैं आपतन कोण। और चूंकि ये टकराने के बाद ये क्या हो गई, परावर्तित हो गई, जैसे ये आई और ये टकराकर परावर्तित हो गई तो इसे हम बोलते हैं परावर्तित किरण। तो परावर्तित किरण और अभिलंब के बीच जो कोण बनता है उसे हम बोलते हैं परावर्तन कोण और इसे हम किससे इंडिकेट करते हैं, आर से। चलिए अगला क्वेश्चन, जैव विविधता में परिवर्तन होता है। तो जैव विविधता में परिवर्तन भूमध्य रेखा की तरफ बढ़ती है, भूमध्य रेखा की तरफ घटते नहीं, बिल्कुल सही, भूमध्य रेखा के पास में सबसे ज़्यादा जैव विविधता पाई जाती है। पृथ्वी पर एक समान रहती है, बिल्कुल नहीं, ध्रुवों की तरफ बढ़ते, ध्रुवों की तरफ घटती है, बढ़ती नहीं है। ध्रुवों की तरफ जैसे जैसे आप जाएंगे वैसे वैसे जैव विविधता क्या हो जाएगी, घटती घटती जाएगी। जैव विविधता का मतलब कि जीव जंतुओं की जो प्रजातियां, जितनी प्रजातियां पाई जाती हैं ना, जैसे जैसे ध्रुवों पर जाएंगे आप वहाँ पर लोग, वनस्पतियाँ ये कम पाएंगे, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन, ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है? तो ग्रीन हाउस गैसों के वायुमंडल में जमा होने से पृथ्वी के वातावरण का गर्म होना, बिल्कुल सही है, सड़सठ का ए ही हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा। चले, यूनेस्को द्वारा मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम यानी मैब की शुरुआत की गई थी, तो इसकी शुरुआत उन्नीस सौ इकहत्तर में की गई थी, यानी हमारा आंसर सी वाला हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, जीवन भार, ठीक है, तो जीवन भार का, जीवन भार नहीं जीव भार, जीव भार का पिरामिड किस पारिस्थितिक तंत्र में उलट बनता, उलट हो जाता है यानी उल्टा बनता है, ठीक है, तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा तालाब। तालाब में जो जीव भार का पिरामिड होता है वह कैसा बनता है, उल्टा बनता है। कैसे? क्योंकि जब भी हम किसी का पिरामिड बनाते हैं तो आप ध्यान में रखना है कि पहले सबसे पहले क्या लेंगे, उत्पादक, फिर प्राथमिक उपभोक्ता, फिर द्वितीयक उपभोक्ता, ठीक है। अब उत्पादक में तालाब में क्या रहता है, तालाब में जो है शैवाल पाए जाते हैं और शैवाल का वजन क्या होता है, बहुत कम होता है, और शैवाल को खाने वाली जो छोटी मछलियाँ होंगी, शाकाहारी मछलियाँ, उनका वजन ज़्यादा होगा। तो पहले वजन कम होगा तो कम एरिया रहेगा, फिर जो मछ छोटी मछलियाँ खाएंगी उनका वजन ज़्यादा होगा, और छोटी मछलियों को बड़ी मांसाहारी मछलियाँ खाएंगी उसका वजन और ज़्यादा होगा, और इनको खाने वाले जैसे बाज हैं तो उनका वजन और ज़्यादा होगा, है ना। इस तरह से पिरामिड कैसा बनेगा, उल्टा। तो तालाब का जो है जीव भार के आधार पर पिरामिड कैसा बनता है, उल्टा। नीचे चार ऊर्जा फसलों के नाम दिए गए हैं, इनमें से किसी एक की खेती एथेनॉल के लिए की जाती है, निम्नलिखित में से इसमें कौन सा है? तो मक्का, ठीक है। तो एथे नीचे ऊर्जा के फसलों के नाम दिए गए, इनमें से किसी एक खेती के लिए इथेनॉल के लिए की जाती है, किस, तो वह कौन सा है, मक्का, ध्यान में रखें। चले अगला क्वेश्चन, और जबकि यहाँ पे जो जेट्रोफा दिया है यह बायोडीजल के लिए है, किसके लिए, बायोडीजल कहा जाता है ना, बायोडीजल।
चलें, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और कूट की सहायता से सही उत्तर का आपको यहाँ पे चयन करना है। ठीक है, तो एक तरफ जो है जैवमंडल रिजर्व दिए हैं, भंडार दिए हैं, यानी जैवमंडल रिजर्व, और एक तरफ उसकी लोकेशन। तो नोकरेक कहाँ है? तो यह असम में है। नोकरेक कहाँ पे है? वो सॉरी, असम में नहीं, मेघालय में। नोकरेक कहाँ है? मेघालय में, गारो पहाड़ी के पास में। मानस कहाँ है? तो सभी को पता ही है, असम में है। दिहांग दिबांग कहाँ है? तो अरुणाचल प्रदेश में है। और अगस्त्य मलाई कहाँ पे है? तो यह केरल में देखने को मिल जाता है। तो केरल नहीं होना चाहिए, तमिलनाडु होना चाहिए। कि वैसे केरल तमिलनाडु दोनों के बॉर्डर पर ही स्थित है अगस्त्य मलाई। चलें, तो ये हो जाएगा ए का हो जाएगा तीन, बी का हो गया दो, इसका हो गया चार और इसका हो गया एक। तो तीन दो चार एक, तो तीन दो चार एक यानी बी वाला हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? कार्टाजेना प्रोटोकॉल कौन सा सही सुमेलित नहीं है यह आपको बताना है। कार्टाजेना प्रोटोकॉल जो है बायोसेफ्टी से सही है। स्टॉकहोम सम्मेलन अनवरत जैव प्रदूषक, यह भी सही है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन परत से संबंधित है, बिल्कुल सही है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। क्योटो प्रोटोकॉल, तो क्योटो प्रोटोकॉल यह जलवायु परिवर्तन से संबंधित है, जल संरक्षण से नहीं, जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेट चेंज। ठीक है, तो जलवायु परिवर्तन से संबंधित है। ठीक है, चलें अगला क्वेश्चन। विलुप्त, अच्छा ये जो क्योटो प्रोटोकॉल है, क्योटो प्रोटोकॉल इसकी क्योटो जो कि जापान में है और यह उन्नीस सौ सत्तानवे में कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्तानवे में इसका सम्मेलन किया गया था। ठीक है, चले अगला क्वेश्चन। विलुप्त होने वाले प्रजातियों की सूचीबद्धता होती है। विलुप्त होने वाली प्रजातियों की सूचीबद्धता किसमें होती है? तो रेड डाटा बुक में, यानी हमारा आंसर बी वाला हो जाएगा। तो आई यू सी एन की जो सूची होती है रेड डाटा बुक की, उसमें सूचित किया जाता है कि कौन सा संकटग्रस्त है, अति संकटग्रस्त है, है ना। तो यह रेड डाटा बुक में सूची शामिल किया जाता है। ठीक है, चले अगला क्वेश्चन। लेकिन में से कौन छत्तीसगढ़ में स्थित है? अंसी राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, अंसी, अंसी यह आपके कर्नाटक में है। कहाँ पे है? कर्नाटक राज्य में है। बेतला राष्ट्रीय उद्यान, तो यह आपके झारखंड राज्य में है। कहाँ पे है? झारखंड में है। इंद्रावती राज, इंद्रावती यह आपके छत्तीसगढ़ में है। गुगामल राष्ट्रीय उद्यान, तो गुगामल जो राष्ट्रीय उद्यान है यह आपके महाराष्ट्र में है। कहाँ पे है? महाराष्ट्र में देखने को मिलता है।
ठीक है, अच्छा, तो इस तरह से हमारा आंसर कौन सा, छत्तीसगढ़ में कौन सा स्थित है, तो सी वाला आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना। एक तरफ अभ्यारण्य दिया है, एक तरफ राज्य दिया है, कौन सा अभ्यारण्य कौन से राज्य में है? तो गर्म पानी यह असम में है, गर्म पानी अभ्यारण्य वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ है? असम में है। नामदफा सभी को पता ही है, और यह अरुणाचल प्रदेश में, यहाँ उड़ने वाली गिलहरी पाई जाती है। पाखल, तो यह पाखल आपका तेलंगाना में है, और राज सरिस्का जो है आपका राजस्थान में है। तो ये हो जाएगा तीन, नाम दफा हो गया दो, ये हो गया एक, ये हो गया चार, तो तीन दो एक चार, तीन दो एक चार, यानी हमारा डी वाला आंसर सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन एक वायु प्रदूषण की रोकथाम की एक यंत्रीय विधि नहीं है? तो यंत्रीय विधि नहीं है, तो यहाँ पे साइक्लोन डिवाइडर यानी हमारा डी वाला आंसर हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, तो वायु प्रदूषण की रोकथाम के लिए यह यंत्रीय विधि नहीं है। ठीक है, चले अगला क्वेश्चन, भोपाल में यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री से जो गैस रिस गई थी वह थी, तो वह मिथाइल आइसोसाइनाइड थी। क्या थी? मिथाइल आइसोसाइनाइड। और यह घटना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ चौरासी में। चले, निम्न में से किस वर्ष भारत सरकार द्वारा केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का गठन किया गया था? तो यह उन्नीस सौ पचासी में। तो उन्नीस सौ पचासी में केंद्रीय गंगा प्राधिकरण का गठन किया गया था। चलिए क्वेश्चन नंबर 79, आपदा प्रबंधन एक्ट बनाया गया था। तो आपदा प्रबंधन एक्ट बनाया गया था वर्ष 2006 में, ठीक है, नहीं वर्ष 2005 में बनाया गया था, जबकि लागू हुआ था 2006 में। मतलब प्रभावी कब हुआ? 2006 में हुआ, जबकि लागू कब किया गया? 2005 में। तो सी वाला आंसर हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। निम्न में से डायनासोरम का कब्रिस्तान कहा जाता है, ठीक है, तो डायनासोर का कब्रिस्तान, सोरम नहीं, सो अच्छा डायनासोरस लिखा है, तो डायनासोर का जो कब्रिस्तान है यह कहाँ पे है? तो यह यूएसए के मोंटाना में है। ठीक है, यूएसए के किस में है? मोंटाना जो है प्रांत है, राज्य है। तो यह जैसे अपने उत्तर प्रदेश क्या है, भारत का राज्य, उसी तरह से यूएसए का एक राज्य है मोंटाना। ठीक है, तो यहाँ पे वह है डायनासोर का कब्रिस्तान। आंतरिक व्यापार संबंधित है, तो आंतरिक व्यापार संबंधित है तो यह हो जाएगा शेयर बाजार से। शेयर जो बाजार होता है वह आंतरिक यानी इनसाइड ट्रेडिंग के रूप में जाना जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 82, भारत में छिपी हुई बेरोजगारी जिसे प्रच्छन्न बेरोजगारी मुख्य रूप से संबंधित है, तो यह मुख्य रूप से कृषि से संबंधित है, क्योंकि कृषि क्षेत्र से यह छिपी हुई बेरोजगारी होती है कि इसमें आपको पता नहीं चलता है, है ना, इसीलिए इसको छिपी हुई रोजगारी के लिए। और यह जो कृषि क्षेत्र है यह कौन से क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो ये मैंने आपको बहुत बार बताया है, ठीक है, प्राथमिक क्षेत्र में। द्वितीयक क्षेत्र में कौन आता है कमेंट करके बताइएगा। निम्नलिखित पंचवर्षीय योजनाओं में से किसमें गरीबी हटाओ विषय वस्तु पर आधारित गरीबी उन्मूलन कार्यक्रमों का सर्वप्रथम प्रारंभ किया गया था? तो यह किया था गया था पांचवी पंचवर्षीय योजना में। तो पांचवी पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ विषय वस्तु पर आधारित गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम को चलाया गया था। चलिए, हरित खेती में सन्निहित हैं। तो हरित खेती में जैविक खेती और बागवानी पर जोर नहीं, बागवानी नहीं, बागवानी से संबंधित ही नहीं था। तो समेकित कीट प्रबंधन, समेकित पोषक पदार्थ आपूर्ति और समेकित प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन बिल्कुल सही, सी वाला ही हमारा आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। चलें अगला, भारत के सकल घरेलू उत्पाद में विभिन्न क्षेत्रों के योगदान का घटता हुआ सही अनुक्रम निम्नलिखित में से कौन सा है? तो यहाँ पर घटता हुआ क्रम भारत के सकल घरेलू उत्पाद में, तो सबसे ज़्यादा जो विभिन्न क्षेत्रों का जो योगदान है वर्तमान समय में अगर कहा जाए, अगर ये वर्तमान समय, ठीक है, भारत के सकल घरेलू उत्पाद में विभिन्न क्षेत्रों के योगदान का घटता हुआ सही अनुक्रम है, तो सबसे ज़्यादा सेवा क्षेत्र, सबसे ज़्यादा सेवा, फिर उद्योग, फिर कृषि, बिल्कुल डी वाला ही हमारा आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, सर्वाधिक योगदान इस समय किसका है? सेवा का, फिर उद्योग का, फिर कृषि का। एक समय कृषि पहले स्थान पर हुआ था, हुआ करता था भारत के सकल घरेलू यानी भारत की जीडीपी में सबसे ज़्यादा योगदान देने वाला क्षेत्र। ठीक है, और सेवा क्षेत्र कौन सा है आपका? ये तृतीयक क्षेत्र है, उद्योग द्वितीयक क्षेत्र में आता है और कृषि प्राथमिक क्षेत्र में आता है। भारत में आर्थिक सर्वेक्षण प्रकाशित किया जाता है, तो यह वित्त मंत्रालय, जो आर्थिक सर्वेक्षण होता है, इकोनॉमिक सर्वे जो होती है, वह वित्त मंत्रालय द्वारा, तो जो बजट है और बजट आर्थिक जो सर्वेक्षण होता है बजट से एक दिन पहले जारी किया जाता है। उन्नीस सौ उनचास में भारत सरकार द्वारा नियुक्त राष्ट्रीय आय समिति का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन था? तो उन्नीस सौ उनचास में भारत सरकार द्वारा जो नियुक्त राष्ट्रीय आय समिति का अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन था? उन्नीस सौ उनचास की बात की जा रही है, तो यह पीसी महलनोबिस थे, नोबिस थे। निम्नलिखित में से कौन सा समूह औद्योगिक संबंध का सहभागीदार नहीं है? तो इसमें उपभोक्ता और उनके संगठन या औद्योगिक संबंध का सहभागीदार नहीं है। कृषि वित्त एवं पुनर्वित्त में से सबसे बड़ी संस्था, कृषि वित्त एवं पुनर्वित्त में सबसे बड़ी संस्था कौन सी है? तो नाबार्ड। नाबार्ड जो है सबसे बड़ी संस्था है जो लोगों को जो है रोजगार प्रोवाइड सॉरी नाबार्ड जो है ये क्या है? बैंक है, ठीक है, जिसे राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक कहते हैं और इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में की गई थी। कब की गई थी? 1982, उन्नीस सौ बयासी में इसकी स्थापना की गई थी। और इसका नाबार्ड का मुख्यालय कहाँ पे है? तो इसका मुख्यालय मुंबई में है। निम्नलिखित में से कौन पूर्व भुगतान भुगतानिक भुगतान उपकरण नहीं है? तो यहाँ पे राष्ट्रीयकृत बैंक की साख पत्र यह जो है आपका भुगतानिक भुगतान उपकरण नहीं है। निम्नलिखित में से किस जिले की सीमा नेपाल को स्पर्श नहीं करती है? तो ये अपने उत्तर प्रदेश के जो है कुछ ज़िले हैं, पूछा जा रहा है कौन सी नहीं करती है। तो यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है कुशीनगर। कुशीनगर केवल बिहार से लगता है, केवल किससे लगता है? बिहार की सीमा से लगता है, नेपाल की सीमा से नहीं लगता। बाकी लखीमपुर खीरी, महाराजगंज, पीलीभीत ये सभी नेपाल की सीमा को स्पर्श करते हैं। और नेपाल के साथ जो है अपना उत्तर प्रदेश दूसरी सबसे लंबी सीमा साझा करता है। पहली सबसे लंबी सीमा कौन करता है? बिहार। बिहार नेपाल के साथ सर्वाधिक लंबी सीमा और उत्तर प्रदेश दूसरी सबसे लंबी सीमा साझा करता है। सरयू नहर परियोजना के अंतर्गत पांच नदियों को जोड़ने का प्रावधान है। पांच नदियों का प्रावधान है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी इस परियोजना के अंतर्गत शामिल नहीं है? तो घाघरा शामिल है, राप्ती भी शामिल है, लेकिन गंगा इसमें शामिल नहीं है, बाकी बाण गंगा है। तो जो सरयू परियोजना है, सरयू राष्ट्रीय परियोजना है, इसमें घाघरा, सरयू, ठीक है, घाघरा, सरयू, तो सरयू तो इसी को हम कहते हैं ना, घाघरा को ही। बाकी राप्ती, राप्ती, रोहिणी, ठीक है, ये जो है नदियाँ हैं। चले अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 93, राप्ती नदी उत्तर प्रदेश के किस जिले में घाघरा नदी से मिलती है? तो मैंने आपको कई बार बताया है कि राप्ती नदी कहाँ मिलती है, घाघरा में। तो और निकलती कहाँ है? तो यह नेपाल से निकलती है। तो नेपाल से उद्गमित होती है कौन सी नदी? राप्ती नदी। और यह कहाँ मिलती है? तो देवरिया जिले में। देवरिया में कहाँ पे मिलती है? ये घाघरा में। उत्तर प्रदेश गन्ना किसान संस्थान स्थापित है। तो उत्तर प्रदेश गन्ना संस्थान यह कहाँ पे है? तो उत्तर प्रदेश की राजधानी यानी लखनऊ में। इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला कहाँ पर स्थित है? तो इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला यह स्थित है लखनऊ में। ठीक है, इंदिरा गांधी नक्षत्रशाला कहाँ पे है? लखनऊ में।
चले अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में पहर पहरिया जनजाति, ठीक है, पहरिया, पहरिया कहते हैं या पहड़िया जनजाति निवास करती है, तो यह सोनभद्र जिले में। तो पहाड़िया जनजाति या सोनभद्र और छत्तीसगढ़ में पूरा फैला हुआ है। गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे निम्न में से किस जिले से नहीं गुजरेगा? तो गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे जो बनाया गया है वह किस जिले से होकर नहीं गुजरेगा? तो यह जो गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे है इसमें मेनली चार जिले हैं, ठीक है, गोरखपुर, संत कबीर नगर, अंबेडकर नगर और आजमगढ़, ठीक है, गोरखपुर, अंबेडकर नगर, संत कबीर नगर और आजमगढ़, ये चार जिले हैं। तो कौन चार जिलों से होकर ये गोरखपुर लिंक एक्सप्रेसवे जाता, तो किससे नहीं जाता है? तो बस्ती से नहीं जाता। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? डी वाला हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है और कोड की सहायता से सही उत्तर का आपको चयन करना है। दरी निर्माण, तो दरी निर्माण यह शाहजहांपुर में किया जाता है भैया। कहाँ पे? शाहजहांपुर में। वैसे यहाँ पे हरदोई जिला होता या सीतापुर होता तो भी सही होता, ठीक है। दिया सलाई तो आप सभी लोग जानती हैं, दिया सलाई यह मेरठ से संबंधित है। मिट्टी के खिलौने आगरा से संबंधित है और लकड़ी के खिलौने यह लखनऊ से संबंधित है। यानी इस तरह से हो जाएगा हमारा दो तीन चार एक, दो तीन चार एक, तो दो तीन चार एक यानी बी वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। जनगणना 2011 के अनुसार 2001 से 2011 तक सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला जिला है, तो सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला जिला यहाँ पे हमारा कौन सा हो जाएगा? तो गौतम बुद्ध नगर, ठीक है। सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला जिला कौन सा है? तो गौतम बुद्ध नगर। चले क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, राई लोक राई लोक नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र से संबंधित है? तो यह बुंदेलखंड क्षेत्र से संबंधित है, ठीक है, बुंदेलखंड। तो यह नृत्य जो है महिलाओं द्वारा मांगलिक अवसरों और श्री कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर किया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन, ठुमरी गायिका गिरजा देवी किस घराने से संबंधित है? तो यह बनारस घराने से। तो घराना जरूर आप सभी पढ़ लीजिएगा क्योंकि घराने से क्वेश्चन एक या दो क्वेश्चन आपको मिलेंगे ही मिलेंगे एग्जाम में, ठीक है। तो घराना तो आप जरूर ही पढ़ लीजिएगा। ददरी मेला उत्तर प्रदेश के किस जिले में आयोजित किया जाता है? तो यह उत्तर प्रदेश का काफ़ी प्रसिद्ध मेला है, यह बलिया जिले में आयोजित किया जाता है, ठीक है। यह स्थल ब्रह्मा जी के पुत्र भृगु जी के शिष्य ददर मुनि द्वारा तप की जो है तपो भूमि है। और यह प्रत्येक वर्ष कार्तिक पूर्णिमा पर यहाँ पर मेला लगता है और यहाँ पे पशुओं का क्रय विक्रय किया जाता है, यानी ददरी मेला को हम पशुओं का मेला भी कहते हैं। महोदय श्री किसका पुराना नाम है? तो महोदय श्री यह कन्नौज का, कन्नौज को पहले महोदय श्री के नाम से जाना जाता था। चलिए अगला क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग है। तो उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा उद्योग यहाँ पर कौन सा है? तो याद रखें हथकरघा उद्योग। हथकरघा उद्योग अपने उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग माना जाता है। और यह हथकरघा जो उद्योग है यह कृषि के बाद रोजगार उपलब्ध कराने वाला दूसरा सबसे बड़ा उद्योग है। ठीक है, उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल कौन सी है? तो उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल हम किसे जानते हैं? गन्ना। गन्ना अपने उत्तर प्रदेश की प्रमुख नकदी फसल है। ठीक है, इसके अलावा आलू भी नकदी फसल है, लेकिन प्रमुख के रूप में अगर पूछा जाएगा तो गन्ना कहा जाता है। ठीक है, बाकी आलू भी उत्तर प्रदेश का नकदी फसल ही माना जाता है। कितनी हस्तियों को वर्ष 2023 के प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो 27। तो कितनी हस्तियों को 2023 के प्रवासी भारतीय सम्मान पुरस्कार के लिए चुना गया? तो कुल 23 व्यक्तियों को चुना गया था इस बार। चले क्वेश्चन नंबर 107, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस स्थान से राष्ट्रीय सिकल सेल रक्त अल्पता उन्मूलन मिशन 2047 की शुरुआत की है? तो उन्होंने यह किया था शहडोल से। शहडोल कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में। ठीक है, तो शहडोल से इन्होंने शुरुआत किया, तो मध्य प्रदेश के शहडोल जिले के लालापुर जिले से। ठीक है, क्या शुरू किया? तो सिकल सेल रक्त अल्पता उन्मूलन मिशन 2047। चलिए अगला क्वेश्चन, सैन्य कमांडरों के द्विवार्षिक सम्मेलन 2023 में कहाँ, द्विवार्षिक सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो नई दिल्ली में आयोजित किया गया। ब्रिटेन का नया प्रधानमंत्री इनमें से कौन चुने गए हैं? तो आप सभी लोग जानते हैं ऋषि सुनक वो हमारे जो है ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री हैं और ये कंजर्वेटिव पार्टी का निर्विरोध नया नेता चुना गया है। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का अध्यक्ष किस देश को चुना गया है? तो यह अपने भारत देश को चुना गया है। ठीक है, चले अगला क्वेश्चन, प्रसिद्ध चिकित्सक डॉक्टर दिलीप महाल, महालनोबिस का हाल ही में निधन हो गया, उन्हें किस क्षेत्र में उपलब्धि के लिए जाना जाता है?
तो चिकित्सा में ओ आर एस के उपयोग के रूप में, ठीक है। तो डॉक्टर जो दिलीप हैं वह चिकित्सा के ओ आर एस के उपयोग के लिए इन्हें जाना जाता है। तो ओ आर एस का जो, ओ आर एस की जो खोज की वह डॉक्टर दिलीप ही थे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, हाल ही में प्रधानमंत्री द्वारा शुरू किए गए अनूठी पहल मिशन लाइफ का संबंध इनमें से किससे है? तो यह इनमें से किससे है? तो पर्यावरण से। तो मिशन लाइफ जो है पर्यावरण से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 113, भारत यूरोपीय संघ व्यापार और प्रौद्योगिकी परिषद की प्रथम मंत्री स्तरीय बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किया था तो डॉक्टर एस जयशंकर ने। किसने किया था? तो डॉक्टर एस जयशंकर ने। हाल ही में जो है इसकी ब्रुसेल्स में इसका आयोजन किया गया है। कहाँ पे? ब्रुसेल्स में। चलिए अगला क्वेश्चन, इनमें से किस अनुच्छेद के अनुसार मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है? तो मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति अनुच्छेद 124 के अंतर्गत की जाती है। चलें, और वर्तमान समय में पचासवें जो मुख्य न्यायाधीश हैं हमारे तो डी वाई चंद्रचूड़। चले, हाल ही में संपन्न भारतीय सहकारिता कांग्रेस के संदर्भ में निम्न कथनों में कौन सा कथन सत्य है? यह सत्रहवीं भारतीय सहकारिता कांग्रेस था जिसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया था। ठीक है, तो सत्रहवीं नई दिल्ली में किया गया था, तो बिल्कुल सही है। तो ये तो हमारा स्टेटमेंट सही है। कांग्रेस की अध्यक्षता केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने की थी, बिल्कुल सही है। कार्यक्रम का विषय अमृतकाल सशक्त भारत के लिए सहकारिता से खुशहाली, यह भी सही है। तो डी वाला हमारा आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। चलिए 116 आ जाते हैं। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। C S I R I I I M Jammu का कैनबिस रिसर्च प्रोजेक्ट भारत में अपनी तरह का प्रथम प्रोजेक्ट है। तो भारत में अपनी तरह का प्रथम प्रोजेक्ट है, तो बिल्कुल सही है। यह परियोजना विभिन्न प्रकार के न्यूरोपैथी, मधुमेह रोग आदि के लिए निर्यात गुणवत्ता वाली दवाओं का उत्पादन करने में सक्षम होगी। ठीक है, तो सक्षम होगी, तो दूसरा वाला स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो खेती फर्म के लिए है कि, ठीक है, यह जो है कृषि से संबंधित है, दवाओं से संबंधित नहीं है। ठीक है, तो खेती फार्म जम्मू के पास चाथा में स्थित जो है इसका निरीक्षण किया गया है, तो यह खेती से संबंधित है, तो दो वाला तो अब स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, तो पहला हमारा आंसर सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस किस दिन विश्व भर में मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस 11 अक्टूबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तो 11 अक्टूबर को मनाया जाता है, यानी बी वाला हमारा आंसर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये रहे क्वेश्चन जो कि आपके R O A R O पर आधारित थे। तो R O A R O जो भी 2023-24 के एग्ज़ाम देने वाले हैं वो मेरे साथ आप बने रहिएगा, ताकि आपको बराबर Practice Set आप करते रहिए, पढ़ते रहिए, ठीक है। सबसे ज़्यादा कहाँ से पढ़ना है, ठीक है, तो ये भी आप ध्यान में रखें। जियोग्राफी वाले पोर्शन आप जियोग्राफी और प्लस करंट अफेयर, ठीक है, इस जियोग्राफी और करंट अफेयर से कम से कम आपको नहीं तो 40 क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है, 40 क्वेश्चन मिलेंगे। और अच्छा, जियोग्राफी के ही अंतर्गत मैं आपको ईवीएस भी उपलब्ध कराऊंगा, ठीक है। ईवीएस का भी आपको वीडियो जल्द ही आपको देखने को मिलेगा कि जो केवल केवल ईवीएस पर क्वेश्चन जो है आधारित होंगे, ठीक है। क्वेश्चन भी मिलेंगे और आपको मैं ईवीएस जो है पूरा पढ़ा भी दूंगा, ठीक है। तब तक आप स्वस्थ रहिए, सावधान रहिए। जय हिंद।